मध्य प्रदेश के पन्ना जिले में तीन दिन पहले कोतवाली थाना क्षेत्र के ग्राम दहलान चौकी के पास एक व्यक्ति का शव मिला था। शनिवार को पुलिस के द्वारा खुलासा में पता चला कि अनैतिक संबंध के चलते पति पत्नी और एक अन्य महिला साथी के साथ मिलकर हत्या की घटना को अंजाम दिया था। कोतवाली थाना क्षेत्र के ग्राम दहलान चौकी में तीन दिन पूर्व एक 32 वर्षीय युवक की लाश मिली थी। मामले को देखकर ऐसा लग रहा था कि जैसे युवक की हत्या की गई हो, तो पता चला कि जिसमें दहलान चौकी निवासी इंद्र कुमार कुशवाहा, पत्नी खुशाली कुशवाहा तथा उसकी एक महिला साथी पूजा यादव ने इस घटना को अंजाम दिया है। हत्या की वजह महिला का शादी के पूर्व मृतक से अवैध संबंधों का होना बताया जा रहा है, क्योंकि मृतक खुशाली को शादी के बाद भी परेशान किया करता था, इसलिए तीनों ने योजनाबद्ध तरीके से मृतक की हत्या कर दी। इस हत्याकांड में सबसे बड़ी बात यह है कि जिसने अभी संसार को जाना तक नहीं, अच्छे बुरे की पहचान तक नहीं, वह भी अपने माँ-बाप के लिए कर्मों की सजा जेल में काटेगा और जब तक माँ-बाप जेल में रहेंगे उसे भी जेल में रहना पड़ेगा। हालांकि एसपी का कहना है कि हम इस बारे में न्यायालय के विशेषज्ञों की सलाह ले रहे हैं। पन्ना से राम नरेश विश्वकर्मा की रिपोर्ट।